अमेठी में टप्पेबाजों का आतंक,
आए थे अंदर, हम अपना जमा करने जा रहे थे।
कागज के टुकड़ों को बताया एक लाख रुपए,
लुधियाना कमा के आया हूँ, हमारा पैसा जो है जमा करवा दे नेशनल बैंक में।
बैंक के अंदर ही अंजाम दी वारदात,
आप पेन दे तो थोड़ा फॉर्म भर ले, झूठे भर के, और वहाँ से बुलाया।
पलक झपकते हुए टप्पेबाज फरार।
उनके साथ अंगूठा बांधे थे एक आदमी, सफ़ेद टी शर्ट पहने, ब्लू शर्ट पैंट पहने।
एक शख्स मेहनत करके पाई पाई जोड़कर बैंक में पैसे जमा करने गया ताकि वो पैसे भविष्य में उसके परिवार के काम आ सके, लेकिन उसे क्या पता था कि ठगों की नजर पूरी तरह से उसके पैसों पर बनी हुई है। ठगों ने उस शख्स के भोलेपन का फायदा उठाया और उसके पैसे लेकर बैंक से फरार हो गए। बैंक वालों ने भी पीड़ित की मदद करने के बजाय अपनी जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ लिया। नमस्कार, मैं हूं किरण, आप देख रहे हैं News Time Nation. मामला अमेठी के जायस का है, जहां कुछ बदमाशों ने विजय कुमार नाम के शख्स को अपनी ठगी का शिकार बना लिया। लेकिन हद तो तब हो गई जब पीड़ित ने बैंक के कर्मचारियों से शिकायत की और उन्होंने अपने ही उपभोक्ता को कोतवाली का रास्ता दिखा दिया। पीड़ित विजय कुमार जायस के कंचाना मोहल्ले के रहने वाले हैं, जो बैंक ऑफ बड़ौदा शाखा में खाता धारक हैं। विजय का आरोप है कि वे तीस हजार रुपए लेकर जमा करने आए थे, जहां कुछ अनजान लोगों ने उनसे फॉर्म भरने के नाम पर पेन मांगा। इसके बाद उन्हें बातों में उलझाकर उन लोगों ने उनके हाथ में मौजूद पैसे ले लिए। उन ठगों ने ये कहा कि आप हमारे एक लाख रुपए पकड़ लें, हम बस आपका पैसा जमा करके आते हैं।
जी हम मेरे साथ जो आए थे अंदर, हम अपना जमा करने जा रहे थे, फॉर्म भर करके तीस हजार, और मेरा पैसा उन्होंने देखा मेरे के पास खड़े थे, तो उन्होंने कहा पेन दे तो थोड़ा फॉर्म भर ले, झूठे भर के, और वहाँ से बुलाया। और एक उनके साथ अंगूठा बांधे थे एक आदमी, सफ़ेद टी शर्ट पहने, ब्लू शर्ट पैंट पहने। उसने कहा मैं सर लुधियाना कमा के आया हूँ, हमारा पैसा जो है जमा करवा दे नेशनल बैंक में, हमारा चला जाए और खर्चा हमारा निकाल के पैंतीस हज़ार और जमा करवा दो। पकड़ा के मेरा पैसा लेके चला गया था। और उसके साथ एक लड़का और था। एप्लीकेशन कोई सुनवाई नहीं होती भाई, गए कोतवाली तो वहाँ कहे थे कि यहाँ नहीं होगा, जाओ आपको कोतवाली में एप्लीकेशन लिखवा के दो।
पीड़ित के मुताबिक उन ठगों ने उन्हें जो पैसे थमाए उसमें ऊपर कुछ नोट थे, लेकिन नीचे सिर्फ कागज पड़े हुए थे। जब पीड़ित ने इसकी शिकायत बैंक में की तो बैंक कर्मचारियों ने उनकी कोई सुनवाई नहीं की, बल्कि उन्हें कोतवाली में जाकर रिपोर्ट लिखाने के लिए कहा। फिलहाल पीड़ित परेशान है, जो पुलिस से मदद की आस लगाए बैठा है। ये खबर हमारे संवाददाता मोहम्मद तौफीक ने कवर की है। आपको हमारी ये खबर कैसी लगी हमें ये कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आप हमारी ये खबर फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके पेज को फॉलो करें। साथ ही साथ अगर आप यूट्यूब पर हमारी ये खबर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।
सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल News Time Nation और हर खबर सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं। और हाँ, खबरें पसंद आ जाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।